Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हम करेंगे सेवन्थ क्लास का सिक्स चैप्टर के क्वेश्चन आंसर, राजस्थान के प्रमुख शासक। तो चैप्टर आपने बहुत अच्छे से पढ़ लिया है और चलिए अब यहाँ क्वेश्चन के आंसर देने की कोशिश करें। पूरा चैप्टर कवर करता है, ये सभी क्वेश्चन आंसर आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे और वीडियो जो है वो बार-बार देखना है। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करिए ताकि आपको आगे वाले जो भी वीडियोस आते हैं वो टाइम पर आपको मिल सकें। तो चलिए स्टार्ट करें। क्वेश्चन वन देखिए, पृथ्वीराज चौहान का शासनकाल था। पृथ्वीराज चौहान का शासनकाल था 1177 ईस्वी से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी। तो पृथ्वीराज चौहान के समय के बारे में कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है, तो इनका याद रखिएगा, 1177 से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी। क्वेश्चन नंबर टू है, पृथ्वीराज चौहान के माता-पिता का क्या नाम था? तो इनके पिता का नाम था सोमेश्वर और इनकी माता का नाम था कर्पूरी देवी। ठीक है, याद रखिएगा कि इनके पिता का नाम सोमेश्वर था और इनकी माता का नाम था कर्पूरी देवी। और जब पृथ्वीराज चौहान जब छोटे ही थे तभी इनके पिता की मृत्यु हो गई थी, तो इनकी माता जो कर्पूरी देवी थी, इन्होंने ही इनका पालन पोषण किया था और शासन का भार भी इन्होंने ही संभाला था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्ड है, पृथ्वीराज चौहान के दरबार के प्रमुख कवि और विद्वान थे। तो इनके दरबार के प्रमुख कवि और विद्वान कौन-कौन रहे हैं, जो कि पूछा गया है एग्जाम में कई बार, सभी याद रहने जरूरी हैं। विद्यापति गौड़, वागीश्वर, जयनायक, जयानक, विश्वरूप, जनार्दन, चंदवरदाई और पृथ्वी भट्ट। ठीक है, दोबारा से बोल देती हूँ, विद्यापति गौड़, वागीश्वर, जयानक, विश्वरूप जनार्दन, चंदवरदाई और पृथ्वी भट्ट। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फोर है, पृथ्वीराज चौहान कितनी भाषाओं के जानकार थे? तो कितनी भाषाएं जानते थे पृथ्वीराज चौहान? तो इन्हें छह भाषाओं का ज्ञान रहा है। अगला देखिए क्वेश्चन फाइव, पृथ्वीरासो, पृथ्वीराज रासो की रचना किसने की? प्रसिद्ध ग्रंथ जो है पृथ्वीराज रासो, इसकी रचना करने वाले थे चंदवरदाई और ये बहुत ही बड़े योग्य ज्ञानी थे। इन्होंने बढ़ चढ़कर पृथ्वीराज चौहान के बारे में लिखा है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन सिक्स।
महाराणा कुंभा का शासनकाल क्या रहा? तो ये भी एक महान शासक रहे हैं महाराणा कुंभा। तो सिसोदिया वंश के शासक रहे हैं, इनका जन्म होता है 1417 ईस्वी में और इनका शासन का समय है 1433 से चौदह ईस्वी और 1433 ईस्वी में मेवाड़ के राज सिंहासन पर बैठे थे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन सेवन, महाराणा कुंभा का जन्म कब हुआ था? तो मैंने अभी आपको बताया कि इनका जन्म होता है चित्तौड़ में 1417 ईस्वी में, 1433 में राज सिंहासन पर बैठते हैं और चौदह में इनकी मृत्यु हो जाती है। महाराणा कुंभा मेवाड़ के शासक कब बने? तो वही क्वेश्चन है, लॉट वेर के वही क्वेश्चन जो है वो पूछ लिया जाता है, बस सेंटेंस जो है वो बदल जाते हैं। तो यहाँ पर 1433 ईस्वी में मेवाड़ के राज सिंहासन पर बैठे या मेवाड़ के शासक बने, ठीक है, दोनों ही लाइनें करेक्ट हैं। विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया? विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया? तो इसका निर्माण करवाया था महाराणा कुंभा ने, ठीक है। तो महाराणा कुंभा ने जब गुजरात विजय किया था तो उस समय उस उपलक्ष्य में, विजय के उपलक्ष्य में उन्होंने विजय स्तंभ का निर्माण जो है वह करवाया था, ठीक है। कहते हैं कि सबसे ज्यादा जो निर्माण है मेवाड़ में वो महाराणा कुंभा के द्वारा ही करवाए गए थे। नेक्स्ट देखिए, महाराणा कुंभा के व्यक्तित्व में किसका त्रिवेणी संगम है? तो यहाँ पर इनके व्यक्तित्व में कटार, कलम और कला, इसका त्रिवेणी संगम दिखाई देता है। मेवाड़ का स्वर्ण युग कहा जाता है, मेवाड़ का स्वर्ण युग कहा जाता है महाराणा कुंभा के शासनकाल को, क्योंकि मेवाड़ में चौरासी दुर्गों में से बत्तीस दुर्गों का निर्माण कुंभा के द्वारा करवाया गया था। तो हम देखते हैं जो मेवाड़ में बने हुए बहुत सारे दुर्ग, तो जिसमें अधिकतर दुर्ग किसने इसका निर्माण करवाया? महाराणा कुंभा ने। मेवाड़ के कितने दुर्गों का निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया? तो वीर विनोद जो श्यामल दास का ग्रंथ है तो उसमें ये लिखा हुआ है कि चौरासी में से बत्तीस दुर्गों का निर्माण करवाया था महाराणा कुंभा ने। कुंभा द्वारा निर्मित प्रमुख दुर्ग हैं, तो देखिए यहाँ पर अचलगढ़ दुर्ग, बसंत दुर्ग, भोमट दुर्ग, मचान दुर्ग, कुंभलगढ़ दुर्ग, चित्तौड़गढ़, इसका निर्माण करवाने थे वाले थे महाराणा कुंभा, ठीक है। और इसके साथ साथ चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित है विजय स्तंभ, जिसे हम कीर्ति स्तंभ भी कहते हैं, तो ये निर्माण कराने वाले थे महाराणा कुंभा।
कुंभा द्वारा रचित प्रमुख संगीत ग्रंथ कौन कौन से हैं? कुंभा द्वारा रचित संगीत ग्रंथ कौन कौन से हैं? तो यहाँ पर संगीत मीमांसा, संगीत राज और सूर्ण प्रबंध, ये सभी संगीत ग्रंथ हैं जो कि महाराणा कुंभा द्वारा रचित हैं। अगला देखिए क्वेश्चन 15 है, महाराणा कुंभा ने कौन सी उपाधि धारण की थी? महाराणा कुंभा ने महाराजाधिराज, राय रायन, महाराणा, दान गुरु, हाल गुरु, परम गुरु, चाप गुरु, राजगुरु, ये सभी जो उपाधियाँ थी वो धारण कर रखी थी महाराणा कुंभा ने। याद रखिएगा, महाराजाधिराज, राय रायन, महाराणा, दान गुरु, हाल गुरु, परम गुरु, चाप गुरु और राजगुरु। महाराणा सांगा का शासन काल रहा। तो महाराणा कुंभा के बाद जो राजपूत शासक हैं वह हैं महाराणा सांगा। तो इनका वास्तविक नाम था संग्राम सिंह, ठीक है। और 1509 ईस्वी में शासन संभालते हैं और 1528 तक इनका शासन का समय रहता है। नेक्स्ट देखिए, राणा सांगा का वास्तविक नाम क्या था? तो इनका वास्तविक नाम था संग्राम सिंह। क्वेश्चन 18 है, राणा सांगा किसके पुत्र थे? राणा सांगा किसके पुत्र थे? तो यह राणा रायमल के पुत्र थे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 19 है, राजपूतों को संगठित करके एक छत के नीचे लाने वाले मेवाड़ के शासक थे। राजपूतों को संगठित करके एक छत के नीचे वाले लाने वाले मेवाड़ के शासक कौन थे? महाराणा सांगा, जिन्होंने सभी राजपूतों को संगठित करके एक छत में लेकर आए थे, ठीक है। क्वेश्चन ट्वेंटी देखिए, महाराणा सांगा के शरीर पर कितने घाव थे? तो राणा सांगा जो थे, जिन्होंने दिल्ली, गुजरात, मालवा और मुगलों से संघर्ष किया था और देश की या राज्य की बहादुरी से रक्षा की थी, ठीक है। तो इसी वीरता के कारण जो है इनको जाना जाता है, पराक्रमी योद्धा के रूप में हम जानते हैं, और इनके शरीर पर लगभग 80 घाव थे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, मालदेव का शासन काल था। तो थोड़ा सा टाइपिंग में मिस्टेक हो गई है। मालदेव का शासन काल था, तो मालदेव जो कि राठौड़ वंश के शासक रहे हैं, इनका शासन का समय था 1532 से पंद्रह ईस्वी तक का। नेक्स्ट देखिए, मालदेव किसके पुत्र थे? मालदेव किसके पुत्र थे? तो ये मारवाड़ के राव गांगा के बड़े बेटे थे, ठीक है। किसके पुत्र थे? राठौड़ वंश के जो राव गांगा थे, इनके ज्येष्ठ पुत्र थे मालदेव।
मालदेव ने कितने युद्ध किए थे? मालदेव ने कितने युद्ध किए थे? तो इन्होंने बावन युद्ध किए थे और अट्ठावन परगनों पर भी अधिकार किया था, ठीक है? अपने समय में इन्होंने कुल बावन युद्ध किए और इनके साथ साथ छोटे बड़े अट्ठावन परगनों पर अधिकार किया था मालदेव ने। नेक्स्ट देखिए, मालदेव ने किन दुर्गों का निर्माण करवाया? तो हमने अभी महाराणा कुंभा के बारे में देखा था कि चौरासी दुर्गों में से बत्तीस दुर्ग का निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया था, जिसमें कुंभलगढ़, चित्तौड़गढ़, विजय स्तंभ, अचलगढ़, बसंती दुर्ग, भोमट दुर्ग, ये सभी प्रसिद्ध हैं। तो मालदेव ने करवाया सोजत दुर्ग, मालकोट दुर्ग और पोकरण दुर्ग। इनका निर्माण कराने वाले थे मालदेव। मालदेव का देहांत कब हुआ था? मालदेव का देहांत कब हुआ था? तो इनका देहांत हुआ था पंद्रह ईस्वी में। तो मैंने आपको बताया इनके शासन का समय 1532 में शासन संभालते हैं और पंद्रह ईस्वी में इनका देहांत हो गया था। किसने मालदेव को हसमत वाला शासक कहा? यानी बहुत ही ताकतवर, बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, एग्जाम में आ सकती है कि मालदेव को फारसी इतिहासकारों ने हसमत वाला शासक कहा था। ठीक है, तो आज हम यहीं तक करेंगे और इसके बाद हम इसी चैप्टर के क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक आप इनको बार-बार रिवाइज करिए, जितने भी चैप्टर हो चुके हैं इनको आप बार-बार पढ़िए, बार-बार सुनिए, जिससे कि आपको ये याद हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.